नमस्कार। Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। आप सब जानते ही है आजकल बरसात का मौसम है। बरसात का मौसम मतलब बीज बोना और खेती का मौसम। सभी किसान बीज बोने में, खेती बाड़ी में जुटे रहते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना एक कहानी इसी पे हो जाए। कहानी का शीर्षक है Junuka aur Dhaan wale Rakshas. Original story Junuka and the Rice Rakshasas by Preeti Hatibarua and Priyadarshini Gogoi. Hindi में अनुवाद Anand Kumar Roy, चित्रांकन Viplov Singh, प्रकाशन Pratham Books. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए हमारी Website पर जरूर आइएगा www.booksthatspeak.com। हमारा YouTube channel है booksthatspeak. तो सुनते हैं कहानी Junuka aur Dhaan wale Rakshas. छुट्टियों में Junuka अपनी अनाइडो यानी दादी के गांव आई है। अपने छुट्टियों के स्कूल प्रोजेक्ट के लिए उसने तय किया है कि वो धान उगाएगी। धान के राक्षसों से सावधान रहना, अनाइडो ने कहा। गांव में सभी उनसे डरते हैं। हम्म, लेकिन Junuka को किसी से डर नहीं लगता। धान के बीज बोने से पहले Junuka को छोटे से खेत को जोतना होगा। इस काम में तो पूरा दिन लग जाएगा, काश कोई मेरी मदद कर देता, उसने सोचा। अचानक उसे लगा कि कोई उसकी तरफ रेंगता चला आ रहा है। आ! Junuka चीख उठी, राक्षस! राक्षस ने अपना पंजा दिखा दिया और
खर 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 खर। आहा, ये लो, तुम्हारी मिट्टी रोपाई के लिए तैयार हो गई। मैं ट्रैक्षासुर हूँ,
राक्षस ने कहा।
ऊपर चढ़ जाओ, मैं बीज बोने में तुम्हारी मदद करूंगा।
Junuka कुछ देर तक सोचती है, फिर ट्रैक्षासुर की पीठ पर सवार हो जाती है। वो उसे बिठाकर चलता है और Junuka बीजों को छींटने लगती है। दोनों खेत को पानी से भर देते हैं। समय बीतने पर बीज अंकुरित हो जाते हैं।
अब उन्हें बड़े खेत में ले जाने का समय आ गया है।
ट्रैक्षासुर कहता है। Junuka नन्हे पौधों को मिट्टी से निकालने में और ट्रैक्षासुर उनके गुच्छे बनाने में मदद करेंगे। वे बड़े खेत को तैयार करने चल पड़ते हैं। ट्रैक्षासुर बड़े खेत को जोतता है और Junuka उसमें पानी भरती है। मिट्टी नर्म और कीचड़ जैसी होकर रोपाई के लिए तैयार हो जाती है। तभी Junuka को पानी में फिसलते चलते राक्षस की आवाज सुनाई पड़ती है। सरूर चुप, सुरूर चुप चुप। Junuka चीखने लगती है, राक्षस!
ये तो पौधासुर है, ये रोपाई में हमारी मदद करेगी।
ट्रैक्षासुर ने कहा। पौधासुर अपनी बड़ी सी जीभ से Dhaan के पौधों को उठाती है जीभ से। वो कीचड़ में हम्म, दांत गड़ाती है। एक बार में वो दर्जनों पौधे रोप देती है। जल्दी ही पूरा खेत पौधों से भर जाता है। पौधे धीरे धीरे बड़े होने लगे। Junuka पक्षियों को डराने वाले काक भगोड़े यानी कि स्केरक्रो वो लगा देती है। समय के साथ साथ Dhaan में चावल के दाने आने लगते हैं। जल्दी ही कटाई का समय आ जाता है और Junuka चीख उठी, राक्षस!
ये कटायासुर है, ये कटाई में हमारी मदद करेगी।
पौधासुर बोली, हम्म। खच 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 खच। कटायासुर फसल को काटती है। चर्र। वो पुआल को पकड़ती है। थू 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 थू। वो पुआल को अलग उगल देती है जब तक कि अनाज का ढेर नहीं लग जाता।
अब हमें अनाज से भूसे को हटाना होगा।
कटायासुर बोली,
आओ अब हम
मिल में अपने दोस्त
धानासुर के पास चलते हैं।
एक अंधेरे कोने में उन्हें एक बड़ा सा दो सिर वाला राक्षस दिखा। अभी Junuka ने उसे कहा, हेलो।
आ!
कौन चिल्लाया? Junuka नहीं, धानासुर चीखा।
आदमी का बच्चा।
अरे ये तो Junuka है, तुम्हें इसकी मदद करनी होगी।
कटायासुर बोली। धानासुर ने एक मुंह बड़ा सा खोला। Junuka ने उसके मुंह में Dhaan को डाल दिया। आखिर में उनके सामने चमकदार सफेद चावलों का ढेर लग गया। अरे सब छिलके भी तो निकल गए। उस रात गांव में एक दावत हुई। Junuka राक्षसों के साथ वहां पहुंची। Junuka ने गांव वालों को वो चावल दिखाए जो उन्होंने साथ में उगाए थे। ये केवल हमारी सहायता करना चाहते हैं, Junuka ने कहा। चपड़ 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 चपड़, क्या आवाज है! ये राक्षस भी तो साथ में खाना खा रहे हैं। Junuka को दावत में खूब मजा आया और राक्षसों को भी। अब देखते हैं Dhaan की खेती में काम आने वाले ये राक्षस। राक्षस नहीं नहीं, ये तो सब मशीनें थी। Dhaan उगाने में समय लगता है और मुश्किलें भी आती है, लेकिन अपने राक्षस दोस्तों की मदद से Junuka आसानी से Dhaan उगा लेती है। इन राक्षसों की तरह ही खेती की मशीनें होती है जो आसानी से Dhaan उगाने में हमारी मदद करती है। उनमें से कुछ मशीनें यांत्रिक हल यानी कि ट्रैक्टर। ट्रैक्शासुर की तरह ही इस Machine की मदद से किसान मिट्टी को मुलायम बनाने और बीज बोने या पौधे रोपने के लिए तैयार करते हैं। उसके बाद Dhaan रोपने वाला यंत्र पौधासुर। पौधासुर की तरह ही इस Machine से किसानों को खेत में Dhaan के पौधे बोने में मदद मिलती है। उसके बाद आते हैं हार्वेस्टर या कटाई Machine, कटायासुर। कटायासुर की तरह ही ये Machine फसल को काटती, इकट्ठा करती और पुआल को Dhaan से अलग करती है। उसके बाद भूसा अलग करने वाली Machine. धानासुर की तरह ही ये Machine Dhaan के ऊपर की भूरी परत को हटाकर सफेद चावल के दाने देती है। और ये देखिए अपने सफेद चावल के दाने। Anchor, Google podcast, Apple podcast यानी कि iTunes, Spotify, इसके अलावा Breaker, Stitcher, Castbox, Overcast, Pocket Cast, Radio Public, यहाँ पे भी आप books that speak का आनंद ले सकते हैं। YouTube channel है books that speak और हमारी Website है www.booksthatspeak.com। शुक्रिया।